दोस्तों, मोदी सरकार बहुत बड़ी गलती करने जा रही है, ये मैं बता दूँ। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि सिख जो हैं वह किसी और मिट्टी के बने हुए हैं, वो और लोगों की तरह नहीं है, ये किसी और मिट्टी के बने हुए हैं। ये अपने दुश्मन को माफ नहीं करते। उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस ने, राजीव गांधी ने, नरसिम्हा राव ने जो कत्लेआम करवाया था, राजीव गांधी तो मर गया, नरसिम्हा राव भी मर गया, और भी मर जाएँगे। उन्नीस सौ चौरासी में जिस व्यक्ति ने कत्लेआम करवाया, जिसके हाथ में सब कुछ था, भारतीय जनता पार्टी उस व्यक्ति को भारत रत्न का अवार्ड क्यों देना चाहती है? ये सिखों को भारतीय जनता पार्टी क्या बताना चाहती है? जिस आदमी ने फौज नहीं बुलाई चार दिन, जिस आदमी ने वाजपेयी साहब की, आडवाणी साहब की, सारे विपक्ष की बात नहीं सुनी, चार दिन कत्लेआम करवाता रहा, आज तक उन्नीस सौ चौरासी के किसी भी दोषी को फांसी की सजा नहीं दी गई। इसके बावजूद आप क्या संदेश देना चाहते हैं सिख कौम को? नरसिम्हा राव को भारत रत्न का अवार्ड देने का मतलब होगा कि भारतीय जनता पार्टी बहुत खुश है और इस व्यक्ति ने बहुत अच्छा काम किया था। पाँच हजार सिखों की मुंडियाँ उतरवा दी थी, सैकड़ों गुरुद्वारे जलावा दिए थे, साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहब हजारों जलवा दिए थे। इस आदमी ने सिख औरतों के रेप करवाए थे। इस आदमी ने सिखों की अरबों खरबों रुपयों की संपत्ति जला दी थी। इस आदमी ने सिखों की लाशें घर वालों को नहीं दी थी। इस आदमी ने एफआईआर नहीं लिखने दी थी, किसी का पोस्टमार्टम नहीं करवाया था। इस आदमी ने लाशों को उठवाकर अरावली की पहाड़ियों में और जंगलों में पेट्रोल डीजल डलवाकर दिल्ली पुलिस के द्वारा फूंक दिया था। भाजपा, भारतीय जनता पार्टी इसको इस बात का इनाम देना चाहती है। भारतीय जनता पार्टी इसको भारत रत्न का अवार्ड देकर सिखों की इंसल्ट करना चाहती है, सिखों का अपमान करना चाहती है। सिख बर्दाश्त नहीं करेंगे, इसके नतीजे बहुत अच्छे नहीं होंगे और सिख कभी भी फिर भारतीय जनता पार्टी को भी माफ नहीं करेंगे, क्योंकि कांग्रेस ने कत्लेआम किया, कांग्रेस ने कत्लेआम करवाया और जिस आदमी ने किया उस व्यक्ति को, नरसिम्हा राव को भारतीय जनता पार्टी देश का सर्वोच्च सम्मान देने जा रही है भारत रत्न का अवार्ड। जरा सोचना, मैं सरकार को कह रहा हूं और भारतीय जनता पार्टी के सभी अपने बड़े लीडरों से कह रहा हूं, ये पाप ना करना, ये गलती ना करना, इतिहास माफ नहीं करेगा। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।